अगर कोई आपको नीचा दिखाना चाहता है तो इसका मतलब है कि आप उससे पहले से ही उपर हो जिन्दगी जीने के लिए मिली है इससे लोग क्या सूचेंगे यह सूचने में बरवाद मत करो किसी के बुरे वक्त में उसका हाथ पकड़ो सहारा दो उसे हिम्मत दो क्योंकि बुरा वक्त थोड़े समय में चला जाएगा लेकिन वह आपको दुआ जिन्दगी भर देता रहेगा मनुस्य सुभै से साम तक काम करके उतना नहीं ठकता जितना चिंता और क्रोध के एक छन में ठक जाता है संबंध परमात्मा से अच्छे बना लो तो तुमें किसी की ज़रुरत नहीं पड़ेगी तुम खुद सब की जवरत बन जाओगे सला देने तो हजारों आते हैं लेकिन जब साथ देने की बारी आती है तो केवल भगवान आते हैं जीतने के बाद तो सारी दुनिया गले लगाती है क्योंकि जो आज आपके साथ है वो हकल आपके खिलाप हो सकते हैं बिना मतलब के कोई आपकी इज़त नहीं करेगा, लेकिन खुद को इतना काबिल बनाओ, कि लोग बिना मतलब के भी आपका इज़त करें। भगवान कहते हैं सोने से पहले तुम सब को माफ कर दिया करो और तुम्हारे जागने से पहले मैं तुम्हें माफ कर दूँगा भगवान ऑक्सिजन की तरह हैं जिने आप देख नहीं सकते लेकिन उसके बिना आप रह भी नहीं सकते कोई और तुमारी मदद नहीं कर सकता अपनी मदद सुएं करो आप खुद के सबसे अच्छे मित्र हैं और सबसे बड़े दुस्मन भी इंसान तब समझदार नहीं होता जब वो बड़ी बाते करने लगे बलकि समझदार तब होता है जब वो छोटी छोटी बातों को समझने लगे आप किस समय सही थे इसे कोई याद नहीं रखता लेकिन आप किस समय गलत थे ये सब याद रखते हैं सब दुख दूर होने के बाद ही मन परसन होगा यह आपका भरम है मन परसन रखो सब दुख दूर हो जाएंगे ये हकीकत है किसी भी वैक्ती की कोई भी बात बुरी लगे तो दो तरह से सूचू यदि वैक्ती महत्पुर्ण है तो भूल जाओ और बात महत्पुर्ण है तो वैक्ती को भूल जाओ रिस्तों का संबंद सिर्फ रक्त से नहीं होता जो मुसीबत में हाथ थाम ले उससे बड़ा कोई रिस्ता नहीं होता भगवान कहते हैं तुम सब कुछ मुझे सौप दो सारा दर्द, परिसानी और बिल्कुल हलकी होकर मुझे याद करो देरे देरे तुमारा जीबन बदल जाएगा हर रोज रात को सोने से पहले भगवान को अपनी पूरी दिन्चरिया बता के सोए अगर आपके दौरा किसी का दिल दुखा है तो मनी मन उससे माफि माँगे अगर आपका किसी ने दिल दुखाया है तो उसे माफ करके सारी चिंताएं भगबान को सौप कर सो जाए यकीन मानिए इस से आपकी जिंदगी खुसनमा बन जाएगी कुरोध बोला हुआ एक सब्द इतना जहरिला हो सकता है कि आपकी हजार प्यारी बातों को एक मिनट में नस्ट कर सकता है सब को हसाना लेकिन किसी पर भी हसना मत सब के दुख बाटना लेकिन किसी को दुखी मत करना सब की राह में दीप जलाना लेकिन किसी का दिल जलाना मत यही जीवन की रीत है जैसा बोगे वैसा ही पाओगे दुआएं और प्रार्थनाएं असंभव को भी संभव बना देती है इस स्वर को ना हमारे तन की जरुरत है ना धन की उसको तो बस पवित्र मन की जरुरत है इसलिए वो हमें कुछ भी छोड़ने के लिए नहीं कहता बस कहता है बच्चे मन से विकार छोड़ो गंदे विचार छोड़ो जो आने वाला है वो हमेशा गुजरेवे कल से बहतर होगा यही एक सोच आपके जीवन में कभी निरासा नहीं होने देगी जूट कितना अजीब है खुद बोलो तो अच्छा लगता है दूसरे बोले तो गुसा आता है खुसियां चाहे किसी के साथ भी बाट लो पर गम हमेशा भरुसे मन्द इंसान के साथ ही बाटना चाहिए जीवन में समय चाहे जैसा हो परिबार के साथ रहो तो सुख बढ़ जाता है दुख हो तो बढ़ जाता है सच्चा मित्र वही है जो उस समय में भी आपके साथ खड़ा हो जब सारी दुनिया आपके खिलाप हो आपके पास जितना भी है उसके लिए बार बार दिल से लकीन मानिये जितना भी है वो जल्दी कई गुना हो जाएगा परार्थनाय और ध्यान इंसान के लिए बहुत जरूरी है क्योंकि प्रार्थना में भगवान आपकी बात सुनते है और ध्यान में आप भगवान की बात सुनते हैं स्री कृष्ण से कितना कुछ छूटा, पहले मा छूटी, फिर पिता छूटे, फिर जो नंद की सोर मिले वो भी छूटे, संग साथी छूटे, राधा भी छूटी, गोकुल छूटा, फिर मतुरा छूटा, स्री कृष्ण से जीबन पर कुछ न कुछ छूटता ही रहा, नहीं छ तेरे कृष्ण से अच्छा कोई नहीं सिखा सकता। इसलिए हमेशा खुस रहें, सदा मुस्कराते रहें। जीतने का मज़ा भी तभी आएगा जब लोग आपके हार का इंतिजार करेंगे। गीता में लिखा है, यदि कोई आपको अच्छा लगता है, तो अच्छा वो नहीं, अच्छे आप हैं। क्योंकि उसमें अच्छाई देखने वाली नजर आपके पास है। अपनी पीडा के लिए संसार को दोस मत दो, अपने मन को समझाओ। तुमारे मन का परिवर्दन ही तुमारे दुखों का आंत है। सोच और नियत अच्छे रखिए, फिर आपके कस्ट परभू सुआएं दूर कर देंगे। याद रखना, भगवान से कभी उमेद छोड़ना नहीं और दुनिया बालों से कभी उमेद रखना नहीं। सुख दुख एक सिक्के के दो पहलू है, जहां सुख होगा वहां दुख भी होगा, जहां दुख होगा वहां सुख भी होगा। इसलिए सुख दुख के बारे में बिना सूचे, निरंतर अपने लक्षी को प्राप्त करने के लिए प्रयास करते रहना चाहिए। एक बात हमेशा याद रखना, किसी के सामने गिरगिराने से ना महबबत मिलती है ना इज्जत, इसलिए अपने सुभिमान को जिन्दा रखो, कोई अगर आपकी किस्मत में होगा, तु आपके पास खुद ही चल कर आएगा, दूसरों को हराने का मौका मत दो, बस खुद को आगे ले जाने की जिद पालो, कभी हार ना मानने की आदत ही एक दिन जीतने की आदत बन जाती है, सिर्फ दो चीजे मनुस्य के भाग्य का निर्वान करती है, पहला स्वभाव, अगर आपके स्वभाव में अच्छाई, बिनर्मता और गुन है, तो आपका भाग्य अगर आपका स्वभाव क्रोधी है, आलसी है, तो आपका भाग्य बिगरना अनिवारी है, इसलिए अपने स्वभाव को मधूर और आकरसित बनाईए, दूसरा आपकी बानी, बोलना तो आदमी धाई साल की उमर में ही सीख जाता है, परंतु कब कहां और कैसे बोलना है, उस पिता से बड़ा कोई सलहकार नहीं, मा की छाहों से बड़ी कोई दुनिया नहीं, भाई से अच्छा कोई भागिदार नहीं, और बहन से बड़ा कोई सुभ जिन्तक नहीं, इस मतलबी दुनिया से कोई मतलब ना रखो, और मतलब रखना है, तो अपने मतलब से मतलब रखो, दुआएं मांगने से किसका भला होता है मिलता तो वही है जो हमने बोया होता है तुम नीचे गिर के देखो कोई नहीं आएगा उठाने तुम जड़ा उड़कर तो देखो सभाएंगे गिराने एक बात हमेशा याद रखना अगर सराव की दुकान पर बैटकर दूद पीओगे तो तुमें सरावी का ही दरजा मिलेगा और किसी मंदिर में बैटके पानी भी पीओगे तो तुमें एक संत का दरजा दिया जाएगा इसलिए आप किसके साथ उटते बैटते हो ये बहुत माइने रखता है दोस्तों आसा करता हूँ कि आपने इस वीडियो से बहुत सारे सीख ले होगी मिलते हैं जल्दे एक नए ग्यानवर्दक वीडियो में धन्यवाद